इंद्र के द्वारा। जब गुरु के चरणों में अपराध किया जाता है तो सारा का सारा जीवन नष्ट हो जाता है। इंद्र ने इतना बड़ा अपराध किया, अपने गुरु का सम्मान नहीं किया। जब गुरु आए तो वो व्यास आसन पर बैठे रहे अपने और उनको प्रणाम नहीं किया। गुरु जी रुष्ट होकर चले गए, जिसके कारण इंद्र को श्राप लगा और उनको अपराध लग गया बहुत बड़ा। तो इस जीवन में बहुत बड़ा महत्व है कि हम अपने गुरु की महिमा को समझें। अगर गुरु की महिमा को नहीं समझे तो फिर जीवन व्यर्थ है। प्रश्न उठता है, गुरु कौन है? कौन है गुरु? इस संसार में कई प्रकार के गुरु हैं। शिक्षक भी होते हैं, जैसे प्रभु जी ने कहा। स्वास्थ्य को सिखाने वाले, हमारे जिम में जाने वाले गुरु भी होते हैं, कोच, क्रिकेट एकेडमी के भी होते हैं कोच, ट्यूशन पढ़ाने वाले भी टीचर होते हैं। ये सभी शिक्षक हैं। पर गुरु शब्द का अर्थ है जो इस संसार के अंधकार से बाहर निकालकर हमें ज्ञान प्रदान करे। कौन सा? आध्यात्मिक ज्ञान, उसको गुरु कहा गया। गुरु शब्द का अर्थ संसार के लोगों ने समझा कि जो भी पढ़ाए उसी को गुरु कहते हैं। गलत सिखाने वाले भी तो लोग हैं जो गलत सिखाते हैं। तो किसको गुरु कहा? शास्त्र कहते हैं जो व्यक्ति भगवान कृष्ण की शरणागति नहीं करा सकता। श्रीमद् भागवतम इसका प्रमाण है। कोई भी बात प्रमाण से बाहर नहीं बोलते हैं। श्रीमद् भागवतम के 5वें स्कंद 5वें अध्याय, उसमें बताया, मातृ न शिष्यात पितरो न शिष्यात स्वजनो न शिष्यात गुरु न शिष्यात। वो गुरु गुरु बनने योग्य नहीं है, वो पिता पिता बनने योग्य नहीं है, वो माता माता बनने योग्य नहीं है। जो अपने ऊपर जो डिपेंडेंट हैं, उनके ऊपर जो निर्भर लोग हैं, उनको कृष्ण भक्ति का ज्ञान नहीं देते। अगर नहीं देते हैं तो ऐसे लोग अपराधी हैं। हर शिक्षक का, हर माता का, हर पिता का, हर गुरु का एक कर्तव्य है कि अपने ऊपर जो निर्भर लोग हैं, जो उनको सम्मान कर रहे हैं, सोच रहे हैं यही हमको सब कोई ज्ञान दे रहे हैं, उनके ज्ञान के प्रति शरणागत ना होना ये बहुत बड़ा अपराध है। तो इस प्रकार से बृहस्पति के प्रति अपराध किया इंद्र ने। तो इंद्र जो थे उनका क्या हुआ, उनके एक पुत्र हैं, देवताओं के विनय करने पर ब्राह्मणों में त्वष्टा नाम के एक उनके पुत्र थे जिनका नाम था विश्वरूप। तो बृहस्पति गुरु के चले जाने पर अब कोई ना कोई तो चाहिए जो पूजा करा सके। तो विश्वरूप को बुलाया गया कि विश्वरूप जी आप देवताओं की पूजा कराना योग्य बनिए। तो विश्वरूप ने कहा ठीक है, मैं अब से गुरु का पद स्वीकार करता हूं। तो गुरु का पद स्वीकार किया जाता है। अब कुछ लोग पुरोहित हैं, कुछ लोग पंडित जी हैं, यज्ञ पूजा पाठ कराने वाले सभी गुरु जी कहलाते हैं। ये गलत है, ये समाज में ये सिस्टम गलत है। चार गुरु महत्वपूर्ण है। पहला पद प्रदर्शक गुरु, पद प्रदर्शक यानी रास्ता दिखाने वाला गुरु।
जो हमें भक्ति का रास्ता दिखाता है उसे कहते हैं पथ प्रदर्शक गुरु। जो गुरु हमको शास्त्र का ज्ञान देता है उसको कहते हैं शिक्षा गुरु। जो गुरु हमको दीक्षा प्रदान करता है, हरि नाम और मंत्र देकर के हमें भगवान कृष्ण से जोड़ता है, उसे कहते हैं दीक्षा गुरु। और भगवान कृष्ण वंदे वंदे कृष्ण जगत गुरु, भगवान कृष्ण तो जगत गुरु हैं। तो जगत गुरु भगवान जो श्री कृष्ण हैं वो चैत्य गुरु के रूप में हृदय में बैठकर के ही लोगों को ज्ञान देते हैं। तो इस प्रकार से कई प्रकार के गुरु हैं, लेकिन सभी गुरुओं में चैत्य गुरु जो है वो जब कृपालु होते हैं किसी व्यक्ति पर तो उसके जीवन में कृष्ण भक्ति का संचार होता है। तो इस प्रकार से विश्वरूप जी को गुरु बनाया गया। और क्यों नहीं अपने गुरु का सम्मान किया इंद्र ने? क्योंकि उनके अंदर ऐश्वर्य का मद था, अहंकार था। चार चीजें भगवान का भक्त बनने नहीं देती हैं। जैसे कई लोगों को बोलो आइए कृष्ण कथा सुनिए, तो लोग जज करने के लिए आते हैं कि जो सुनाने वाले हैं क्या वो श्रेष्ठ हैं कि नहीं। चार लोग भगवान के भक्त नहीं बनते हैं। कुंती महारानी कहती हैं जन्म ऐश्वर्य श्रुत श्री भी, जिन लोगों का ऊंचे कुल में जन्म होता है वो भगवान के भक्त नहीं बनते। जन्म अपने अपने ऊंचे कुल के घमंड में चूर रहते हैं, मैं ऊंचे कुल में जन्म हुआ है। जन्म ऐश्वर्य, जिनके पास अधिक धन है वो भी भगवान की शरण ग्रहण नहीं करते। कहते हैं अरे मैं तो भगवान को खरीद लूंगा, ऐसे भी लोग बोलते हैं, हम तो जी भगवान को खरीद लेंगे, है ना। हाँ, और कई लोग धन अधिक हो जाने पर भगवान की मूर्ति हटाकर अपनी मूर्ति की पूजा करवाते हैं। आज भारत में भी ऐसे कई, हाँ, बहुत लोग हैं अपनी पूजा करवाते हैं। तो जन्म ऐश्वर्य अधिक धन हो जाने पर, श्रुतः जब अधिक ज्ञान हो जाता है, अधिक ज्ञान हो जाने पर आदमी के बाद डिग्री आ जाए, वो डिग्री हो जाने के बाद भगवान के शरण में नहीं जाता। कह रहा अरे भगवान की शरण क्या करेगी, है मेहनत करनी पड़ती है, पैसा कमाना पड़ता है, बड़ा आदमी बना, पेपर मैंने पास किया, IAS मैं बना, भगवान आए क्या, ऐसे बोलते। लेकिन वो जानते नहीं है अगर भगवान न चाहते तो आप एक कदम नहीं चल सकते हैं। जन्म ऐश्वर्य श्रुतः श्री भी, सुंदरता, सुंदरता पे घमंड करते हैं लोग, मैं बहुत सुंदर हूं। तो देखेंगे जितने बड़े बड़े कलाकार हैं जो कि अपनी सुंदरता के लिए जाने जाते हैं वो कृष्ण भक्ति की तरफ नहीं आ पाते हैं। ये चार चीज़ें कुंती महारानी कहती हैं, जिसके पास अधिक संख्या में हो वो भगवान का भक्त नहीं बनता। तो इंद्र में उसमें क्या था? इंद्र के पास अधिक ऐश्वर्य था। अधिक ऐश्वर्य हो जाने पर पूरे स्वर्ग की राजधानी अमरावती का राजा है, और इस कारण से उसने अपने गुरु जी का अपमान कर दिया। देखा जाए तो ये जीवन दो दिन का है। क्या कहते हैं? दो दिन का बोलते हैं कि नहीं?
तो क्यों कहा गया ये जीवन 2 दिन का? बता सकता है कोई क्यों कहते हैं ये जीवन 2 दिन का है? जी क्या लेके आए थे, क्या लेके जाएंगे, ये जीवन 2 दिन का। 2 दिन का क्यों कहते हैं? दो ही क्यों कहते हैं? 10 दिन का क्यों नहीं कहते? 7 दिन का क्यों नहीं कहते? 5 दिन का क्यों नहीं कहते? 2 दिन का ही क्यों कहते हैं? ये जीवन 2 दिन का इसलिए कहते हैं कि एक दिन वो था जिस दिन जन्म हुआ और एक दिन वो है जिस दिन मृत्यु होती है। पर यही 2 दिन, ये जीवन 2 दिन का, जन्म से लेकर मृत्यु की यात्रा। और इस संसार में हम देखेंगे कि जितनी भी चीजें हमारे पास में हैं, हम खामा खा के लिए ऐश्वर्य का घमंड करते हैं, अपने ज्ञान का घमंड करते हैं, अपने औहदे का, अपनी पोजीशन का, अपनी पावर का, उसका कोई यूज नहीं है। बड़े बड़े शक्तिशाली लोग अगर कृष्ण न चाहें, भगवान न चाहें, तो एक चाय का प्याला भी नहीं उठा सकते, पैरालाइज हो जाता है शरीर। लोग बोलते मैंने ऐसा क्या कर दिया? अरे तुमने भगवान की शरणागति नहीं करी, जब बताया गया तब तुम भगवान की शरण में नहीं आए। आज तुम्हारा शरीर तुम्हारा साथ नहीं दे रहा, इसका कारण है क्योंकि तुम भक्त नहीं बन पाए। भगवान का भक्त बनना बहुत मुश्किल है। ये चार चीजें कुंती महारानी कहती है भक्त बनने नहीं देती है। आरती जलाना भक्ति नहीं है, मंदिर चले जाना किसी में भी भक्ति नहीं है, देवी जी के मंदिर चले गए भक्ति नहीं है, मंदिर भक्ति करना नहीं है। भक्ति करने का मतलब क्या है? कलयुग केवल नाम आधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे ही पारा। कलयुग में एक ही चीज है, क्या? मंत्र जाप मन दृढ़ विश्वासा। मंत्र जाप में दृढ़ विश्वास हो कि भगवान का हरि नाम लेना ही कलयुग का उद्धार करने का तरीका है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इस संसार में भगवान ने जितनी भी चीजें दी वो भी दो ही अक्षर की हैं। दिन कितने अक्षर का है? दिन, दिन, दी, न, कितने अक्षर का है? दो दिन, दो अक्षर का। हमारे शरीर में जितनी भी चीजें हैं सब दो अक्षर की हैं। बोलते हैं देह में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर का है? बताओ बताओ जल्दी बोलो। दो अक्षर का है। आदमी बोलता है मेरे पेट में दर्द हो रहा है, पेट कितने अक्षर का है? मेरी टांग में दर्द हो रहा है, टांग कितने अक्षर की है? मेरे हाथ में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर का है? मेरे सिर में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर का है? मेरी नाक में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर का है? मेरे आंख में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर का है? मेरे कान में दर्द हो रहा है, कितने अक्षर? हर चीज दो अक्षर की, क्योंकि जन्म से मृत्यु की यात्रा है। तो इस अक्षर में पैर, हर कोई भी वस्तु का आप बात करेंगे, हर चीज दो अक्षर से बनी है। इसलिए कह रहे हैं, कई लोग जाते हैं डॉक्टर के पास, कहते हैं मुझे पीड़ा हो रही है। क्या हो रही है? पीड़ा कितने अक्षर की है? मुझे दुख बहुत है, कितने अक्षर का है? हर चीज दो अक्षर की। तो इन दुखों से, इन पीड़ाओं से, इस माया कितने अक्षर की है? इससे कौन बाहर निकालेगा? दो ही अक्षर हैं जो बाहर निकाल सकते हैं। कौन से हैं? हरि। कौन सा? हरि। बोलो हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल।
कहते हैं रे मन तो दो अक्षर पढ़ ले। कौन से दो अक्षर पढ़ ले? हरि। भगवान कहते हैं हरिष्यामि अहम सर्वम, मेरा नाम हरि है क्योंकि मैं तुम्हारे सभी दुखों को हरण कर सकता हूं। कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। ये मंत्र गारंटेड मंत्र है। इस मंत्र को जो जपता है उस व्यक्ति के जीवन में कभी कोई कलेश नहीं आ सकता, दुख नहीं आ सकता। बोलिए मेरे साथ में, कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणत क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। तो ये भगवान का नाम, गोविंद नाम, भगवान का हरि नाम, ये जरूर व्यक्ति को जपना चाहिए। कई प्रकार के मंत्र शास्त्र में दिए गए, लेकिन सभी मंत्रों में से एक मंत्र सर्वश्रेष्ठ मंत्र है कलयुग के लिए। कौन सा मंत्र है? हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। ये क्यों करना है? बहुत सारे मंत्र हैं संसार में, इन्हीं मंत्र को क्यों जपना है? क्योंकि कलयुग के लिए 32 अक्षर के मंत्र को उद्धारक मंत्र बताया गया। कितने अक्षर का? 32। बताइए कौन सा मंत्र है जिसमें 32 अक्षर आते हो? कोई बताइए मंत्र जिसमें 32 अक्षर आते हो? कोई भी मंत्र, गायत्री मंत्र, शिव मंत्र, दुर्गा मंत्र, कृष्ण मंत्र, बताइए कौन सा मंत्र जिसमें 32 अक्षर आते हैं? हाँ, कौन सा? ये देखिए आपके इधर लगा हुआ है, सामने लिखा है ना, सामने लिखा है मंत्र। कितने अक्षर हैं पढ़िए जरा, इसमें कितने अक्षर हैं? 32 अक्षर है, 16 नाम है इसमें। पद्म पुराण का श्लोक है, प्रमाण है ये। यहाँ पर कथा वो नहीं कि अपने मन से आए, चील कौवे की कहानी सुनाई और चले गए ढोलक बजाकर। हम लोग ढोल पीठ संप्रदाय नहीं है। iskcon पूरे विश्व में 700 से अधिक मंदिर बना चुका है, करोड़ों लोगों का जीवन बदला है। नशे में जो लोग थे लिप्त, उनको मुक्त किया। पढ़े लिखे लोग, समझदार लोग इसमें जुड़ते हैं, अनपढ़ लोग जुड़ नहीं पाते। क्यों? क्योंकि उनको समझ ही नहीं आता, क्योंकि ज्ञान की बात है, ये भक्ति की बात है। द्वादश अक्षरम मंत्रम षोडश नाम कान्वितम प्रजपन वैष्णवम नित्यम राधा कृष्णम स्थलम लभेत। शास्त्र कह रहे हैं 32 अक्षर का मंत्र होना चाहिए। द्वादश अक्षरम मंत्रम, कितने अक्षर होने चाहिए? द्वादश यानी 32। षोडश नाम कान्वितम, 16 नाम होने चाहिए। प्राजपन वैष्णवम नित्यम, अगर कोई नित्य इन 16 नाम को जप करता है तो क्या होगा? राधा कृष्णा स्थलम लभेत, उसको अपना प्राण त्यागने के बाद राधा कृष्ण का स्थल मिलेगा।
अब ये पुराण झूठ बोल रहा है? किसने बोला ये बात? शिवजी ने बोली ये बात। अब बताओ, शिवजी जो बात बोल रहे हैं उस बात को स्वीकार नहीं करेंगे। एक लोटा जल शिवजी पे चढ़ा के सोचेंगे बस हो गई पूजा, हम तो हो गए ब्राह्मण, हो गए हिंदू। नहीं, पुराण पढ़िए, शास्त्र पढ़िए, उपनिषद पढ़िए, वेद पढ़िए, उनका सूत्र यही है कि हरि नाम सार है संसार का, दो अक्षर का तेरा नाम, भगवान का नाम है। तुलसीदास जी भी बोलते हैं पंचम वेद यही है, पंचम सोपान यही है भक्ति का, मंत्र के जाप में दृढ़ विश्वास होना। ये नवधा भक्ति में पंचम भक्ति है। कहते हैं कि भगवान के नाम में इतनी शक्ति है, इतनी शक्ति है, कहाँ कहे नाम बढ़ाई, राम न सकहे राम गुण गाई। राम के नाम में इतनी शक्ति है, कृष्ण के नाम में इतनी शक्ति है, भगवान को भी नहीं पता कि मेरे नाम में कितनी शक्ति है। राम न सकहे राम गुण गाई, राम को भी पूछा जाए आपके नाम में कितनी शक्ति है, वो भगवान भी नहीं जानते मेरे नाम में कितनी शक्ति है। एक बार पूछा भगवान से, ये आपने सुना है कभी? कितने लोगों ने सुना है? हाथ खड़ा करिए। राम से बड़ा राम का नाम कितने लोगों ने सुना है? बस एक ही ने सुना है, बाकी लोग सुनते नहीं कुछ। राम से बड़ा, जोर से बोलो, आवाज नहीं आ रही है। राम से बड़ा, हाँ, राम से बड़ा राम का नाम है। अब ये तो बड़ी अजीब सी बात है, राम से बड़ा राम का नाम कैसे हो गया? अगर राम का नाम सच्चिदानंद है, सच्चिदानंद विग्रह, और राम भी सच्चिदानंद विग्रह है। पुराण कहते हैं नाम चिंतामणि चैतन्य रस विग्रह पूर्ण शुद्धो नित्य मुक्तो अभिन्नत नाम नामिना। नाम में और नामी में भेद नहीं है। जैसे आपके नाम में और आप में भेद है। नाम है अमर, क्या है? लेकिन मृत हो जाते हैं। बोले किसकी मृत्यु हो गई, किसकी ये जारी अंतिम यात्रा? बोले अमर सिंह जी नहीं रहे। नाम क्या था? लेकिन वो तो मृत हो गए। तो नाम में भेद है, मृत्यु हो जाने पर उस व्यक्ति के और व्यक्ति के नाम में भेद है, लेकिन कृष्ण नाम में और कृष्ण में भेद। नाम चिंतामणि, चिंतामणि है भगवान का नाम। नाम चिंतामणि चैतन्य रस विग्रह, इसमें पूर्ण रस प्राप्त है। पूर्ण शुद्धो नित्य मुक्तो अभिन्नत नाम नामिनो। नाम में और नामी में कोई भेद। जो व्यक्ति भगवान के नाम का जप नहीं करता उसको अपने मृत्यु के बाद बहुत कष्ट उठाने पड़ते हैं। जीते जी भी दुखी रहता है, मरणोपरांत तो बहुत दुख होते हैं। आप पढ़ेंगे अगर गरुड़ पुराण, आपकी आत्मा जो है ना रोने लग जाएगी कि इतने पाप कर चुके हो आप, अब तक आपको मालूम नहीं। एक ही तरीका है, पूर्ण किए गए पाप और आज ना हो, अपनी मनोवृत्ति को बदलने के लिए भगवान का नाम जप करना चाहिए। तो भगवान में और भगवान के नाम में कोई भेद नहीं है। जब भेद नहीं है तो राम से राम का नाम बड़ा कैसे होगा? क्योंकि जितने बड़े राम उतना बड़ा नाम। राम हो गए छोटे तो नाम हो गया छोटा, राम हो गए बड़े तो नाम हो गया बड़ा। तो ये बात समझ नहीं आई, राम से बड़ा राम का नाम।
ये कैसे हो गया? बता सकते हैं कैसे हो गया राम से बड़ा राम का नाम? गा तो रहे हैं, मालूम है इसका अर्थ क्या है? कैसे हो गया? कौन बोलेगा? हाँ, कैसे बोलो, कोई तो बोलो। राम से बड़ा राम का नाम कैसे हो गया? बोलो, मालूम है कैसे हुआ? फोन पे बात कर लो पहले, फिर बता देना बाद में। कर लो कर लो, ये जरूरी है ना। राम से बड़ा राम का नाम कैसे हो गया बताओ?
प्रभु जी, राम के नाम को लिख के पत्थर तैर गए थे।
राम के नाम को लिख करके पत्थर तैर गए थे, लेकिन राम चाहे तो पत्थर को बिना नाम लिखे भी तैरा सकते हैं, तो क्यों राम से बड़ा राम का नाम? राम से बड़ा राम का नाम इसलिए है, हनुमान जी से पूछा भगवान राम ने, मुझसे बड़ा मेरा नाम कैसे हो गया? तुम लोग गाते हो कि राम से बड़ा राम का नाम। इस सकल जगत में भगवान का नाम इतना प्रसिद्ध क्यों है? भगवान से हनुमान जी कहते हैं, प्रभु आप नहीं जानते आपके नाम में कितनी शक्ति है। आप जब आते हो तो सातवें मनवंतर, वैवस्वत मनवंतर की 24वीं चतुर्युगी के अंदर जब त्रेता युग आता है तब आप लोगों का उद्धार करते हो, शबरी का, निषाद राज का, सबका उद्धार करते हो। परंतु आपका नाम हर मनवंतर के हर युग में, आज इस 28वीं चतुर्युगी के कलयुग के अंदर भी लोगों का उद्धार कर रहा है। तो राम केवल अपने त्रेता युग में उद्धार करते हैं, राम का नाम हर युग में उद्धार करता है, इसलिए राम से बड़ा राम का नाम आज तक कर रहा है कि नहीं? कैसे भक्त बने? नाम जप के भक्त बने। आदमी कहता है हम नाम जप करने लगे, हमारा जीवन बदल गया। कैसे बदला? राम ने बदला, राम के नाम ने बदला, नाम ने बदला। इसलिए राम से बड़ा राम का नाम उद्धार के कारण। तो ये ज्ञान कौन देता है व्यक्ति को? गुरु देते हैं। नाम तो पहले भी विराजमान है, करोड़ों वर्षों से है, लेकिन आप लोग लेते नहीं। क्यों? क्योंकि ले लेने के लिए बताने भगवान कभी नहीं आएंगे। आदमी कहता है अरे भगवान जब चाहेगा तब कर लेंगे, भगवान नहीं चाहेगा। भगवान कभी घंटी बजा के घर पर नहीं आके कहेगा अरे चलो चलो मेरा नाम क्यों नहीं जपते हो, खाने पीने में लगे हो। इसके लिए हमें किसी वैष्णव की जरूरत है जो आए और हमको शिक्षा दे। तो ब्रह्मा जी की आज्ञा अनुसार देवताओं ने विश्वरूप को गुरु बना दिया। किसकी जगह पे? किसी की जगह पे गुरु बनाया? बृहस्पति जी की जगह पे। अब विश्वरूप जी गुरु बनकर बैठ गए और त्वष्टा नाम के ब्राह्मण के पुत्र थे। विश्वरूप के तीन मुख थे। कितने मुख थे? तीन मुख से अलग अलग वेद उच्चारण प्रारंभ हुआ, यज्ञ चालू हो गया। अब यज्ञ में बड़ी घटना हो गई। वो क्या करते थे कि जितना भी यज्ञ कुंड में जितना भी यज्ञ किया जाता था उसके जितने भी हविष्य होता है, यानी यज्ञ के लिए बनाया गया प्रसाद भोग, जैसे यहाँ भी भोग प्रसाद बनाया गया है, उन्होंने मंत्र पढ़ना चाहिए। मंत्र शब्द का अर्थ है मनः त्रायते इति मंत्रः। इस संसार में लोग मन से बड़े दुखी हैं। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। मन से बड़े हार गए हैं लोग, शक्ति समाप्त हो गई है। कभी कभी लगता है प्रभु जी हम बिखर गए, हम टूट गए, अब हमसे नहीं हो रहा, बर्दाश्त नहीं होता, इतने तकलीफ है, इतना दुख, क्योंकि मंत्र नहीं है, मंत्र नहीं है। पूजा पाठ करने में भी मंत्र नहीं जानते हैं लोगों को, कोई मंत्र याद नहीं है। तो केवल हरिनाम भी याद कर लेंगे ना, ये संपूर्ण मंत्रों का महामंत्र है, इसको कहते हैं हरिनाम महामंत्र। हरिनाम महामंत्र एते स्वभाव, जय जपे तारे उपजाए कृष्ण भाव। हरिनाम महामंत्र का ये स्वभाव है, जो इसको जप लेगा उसको कृष्ण स्वभाव, कृष्ण भाव उत्पन्न हो जाएगा उस व्यक्ति के जीवन में। अगर नहीं है कृष्ण भक्ति तो आज जपना शुरू करो। क्या बोलो? हरे कृष्णा बोलो, बोलो हाथ ऊपर करके, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। तो इस प्रकार से जो विश्वरूप थे उन्होंने यज्ञ प्रारंभ किया। तो उनकी माता क्योंकि आसुरी थी, तो विश्वरूप जी क्या करते थे, आसुरी माता को निकाल निकाल करके हविष्य का भोजन दे रहे थे। ये बनाया किसके लिए गया था यज्ञ? देवताओं के लिए। लेकिन देवताओं के यज्ञ का भंडारा भोग किसको मिल रहा था? असुरों को, राक्षसों को मिल रहा था। तो इंद्र से ये बर्दाश्त नहीं हुआ। इंद्र ने क्या किया, त्वष्टा के पुत्र की गर्दन काट दी। पहले गुरु की बेइज्जती करी, अभी दूसरा अपराध किया, अपने ही यज्ञ में आने वाले ब्राह्मण की गर्दन काट दी। तीन गर्दन थी, तीनों गर्दन काट डाली उनकी। जब तीन गर्दन कट गई उन ब्राह्मण की, तो उनको बहुत बड़ा अपराध लगा। कहा आप जाओ, अब तुम तपस्या करो। तो इस तरह से बताया गया है कि क्या करते थे अपनी तीन गर्दन से। श्री शुक उवाच, शुकदेव गोस्वामी बताते हैं, श्री शुक उवाच तस्यासन विश्वरूपस्य शिरंसी त्रीणि भारतः सोमपीठम सुरापीठम अन्न आदम इति शुश्रूषुम। वो कहते हैं अपने तीन मुखों से विश्वरूप क्या करता था? पहले मुख से सोमपीठम, सोमरस का पान करता था, दूसरे मुख से सुरापीठम, सुरा पान करता था, और तीसरे मुख से अन्नपीठम, अन्न ग्रहण करता था। तो इस प्रकार से यहां पर उनके तीनों के तीनों जब सर काट दिए गए तो उनको बहुत भयंकर पाप लगा। अब उन्होंने कहा कि भाई ये पाप के लिए क्या करूं, तो देवताओं ने समझाया कि तुम अपने पाप का पश्चाताप करो। अब पाप का पश्चाताप कैसे किया जाए? तो उन्होंने कई दिनों तक तपस्या करने के बाद उनको ये फल मिला कि तुम अपने पाप को लोगों में वितरित कर दो, लोगों में बांट दो।
तो इस संसार में अपने इंद्र के चार पाप जो आपने देखे होंगे समाज में, चार पाप इंद्र ने लोगों में बांट दिए। पहला पाप क्या बांटा? भूमि को अपना पाप प्रदान किया इंद्र ने। क्या पाप मिला भूमि को? यह पाप मिला कि भूमि बंजर हो जाएगी और उसके अंदर छोटे छोटे गड्ढे बन जाएंगे भूमि में। तो भूमि को यह पाप ग्रहण करना पड़ा कि अब तुम्हारे अंदर गड्ढे बनेंगे, बंजर हो जाओगे। तो पृथ्वी ने कहा मैं पाप ग्रहण कर रही हूं तो मुझे कुछ वरदान भी तो मिलना चाहिए। मैं अगर आपके लिए कुछ कष्ट सह रही हूं तो मेरे लिए कुछ वरदान भी तो होना चाहिए। तो इंद्र ने कहा ठीक है, तुम्हारे जितने भी गड्ढे होंगे वो पानी के जल प्रभाव से भर जाएंगे, ये तुम पर मैं कृपा करता हूं। तो एक तरफ पाप लिया और दूसरी तरफ उनको कृपा कर दी। दूसरा पाप पेड़ों ने लिया, वृक्षों ने पाप को ग्रहण किया। क्या मिला कि जितने भी पेड़ हैं उनके अंदर आपने देखा होगा जहरीला पदार्थ निकलता है पेड़ों में से, होता है ना, कहते हैं इसको मत तोड़ो। कई पत्ते होते हैं ऐसे बड़े कड़वे जहरीले होते हैं, और अगर उसका पत्ता खा लो नेत्र ज्योति चली जाती है, नेत्रहीन हो जाते हैं। तो जो लोग ऋषि मुनि पहले जंगल में रहते थे उनको ज्ञान था कौन सा वृक्ष का पत्ता खाने योग्य है कौन सा नहीं है। हम जंगल चले जाएंगे तो हम खा लेंगे कुछ भी, पता चला आंखें की ज्योति चली गई, हॉस्पिटलाइज होना पड़ेगा। तो पेड़ों में से जो जहर टपकता है उसको पाप कहते हैं, वो पाप है। तो पेड़ों ने कहा कि हमको भी तो कोई आप कृपा करें। तो उन्होंने कहा पेड़ों पर एक कृपा है कि जहां से भी पेड़ की डाल काट दी जाएगी वहीं से पेड़ की डाल दोबारा पुनः उत्पन्न हो जाएगी। होता है कि नहीं? पेड़ को काट दो तो दोबारा बढ़ जाता है कि नहीं? ये कहां से मिला? क्योंकि उसने पाप ग्रहण किया कि मेरे कुछ पत्ते जहरीले होंगे, कुछ वृक्ष जहरीले होंगे। तीसरा पाप किसको दिया? तीसरा पाप जल को मिला। जल के अंदर आपने देखा होगा बुदबुदे आ जाते हैं, बुदबुदे यानी बुलबुले आ जाते हैं, स्मेल आती है, गंदी दुर्गंध आती है पानी में से। बुदबुदे वाला पानी यानी बबल वाला पानी जिसमें बुलबुले हों, वो पानी आचमन के लिए या भगवान की पूजा के लिए इस्तेमाल नहीं होता। जो आचमन पात्र होता है ना, ओम केशवाय नमः, ओम नारायणाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम हत प्रक्षालम गोविंदाय नमो नमः, इस पात्र के अंदर जब जल भरो अगर उसमें बुलबुले आ गए तो वो पात्र आचमन योग्य नहीं है। जिस पात्र में नाखून स्पर्श हो गए वो पात्र पानी का लोग लेते हैं ना, नाखून हो गए वो पानी ग्रहण करने योग्य नहीं, वो पाप लगेगा पानी पीने से। लोग सोचेंगे मैं तो पूजा कर रहा हूं, उंगली डाल देते हैं उसमें नाखून टच हो गया, पानी खराब हो गया, गंगा जल भी खराब हो जाएगा, वो उससे आप पूजा नहीं कर सकते भगवान। तो इस प्रकार से तो पानी ने बोला कि ठीक है मैंने पाप लिया है तो मुझे कुछ फल भी मिलना चाहिए। तो फल क्या मिला? वरदान मिला कि जिस चीज में पानी को मिलाया जाएगा उसका आयतन बढ़ जाएगा, वॉल्यूम।
जूस में मिलाओगे तो जूस का बढ़ जाएगा, दूध में मिलाओगे तो, मिलाते हैं कि नहीं आपके शहर में दूध में पानी मिलाते हैं कि पानी में दूध मिलाते हैं? हाँ जी, मैंने एक बार किसी से पूछा था, मैंने कहा पानी में दूध मिलाते हो या दूध में पानी? कहता है देखिए बोलने के लिए तो दूध में पानी है, लेकिन सच्चाई बताएं तो 70% पानी होता है, 30% ही दूध होता है। <laughs> तो ये कहते हैं कि लोगों को अभी हजम नहीं होता, अगर 50% दूध 50% पानी कर दो तो अगले दिन शिकायत आती है आपका दूध बड़ा ख़राब था, हमें डाइजेस्ट नहीं हुआ, पानी पीने की आदत हो गई लोगों को। तो इस प्रकार से ये पानी के ऊपर वरदान है, और पानी में फेन आ जाना, काई लग जाना, ये पानी का पाप है। और चौथा, स्त्री ने ग्रहण किया पाप इंद्र का, जिसके कारण से उनकी सुंदरता बढ़ जाती है, ये वरदान मिला। और हर महीने स्त्री को मासिक धर्म में जाना पड़ता है, ये उसको पाप उसने ग्रहण किया, इंद्र का पाप, उससे वरदान मिला। तो बोले इन्हीं को क्यों मिला, पुरुष को क्यों नहीं मिला, उसको क्यों नहीं मिला? लोग बोलते हैं क्योंकि इन्होंने वरदान मांगा। हर एक सुख के पीछे एक दुख छुपा हुआ है। किसी से भी पूछो आप दुखी क्यों हो, उसके मूल में जाना पता चलेगा सुख की इच्छा थी इसलिए दुख मिला। जिस दिन सुख की इच्छा समाप्त हो जाएगी दुख भी समाप्त हो जाएगी। हर सुख की इच्छा में दुख छुपा हुआ है, क्योंकि इन चार लोगों ने सुख की इच्छा करी इसलिए इन्होंने इंद्र के पाप को भी दुख रूप में ग्रहण किया। तो लोग बोलते हैं ना कि स्त्रियां बोलती हैं मुझे ऐसा क्यों होता है, मैं महीने के इतने दिनों में भगवान की पूजा सेवा नहीं कर सकती हूँ, क्योंकि उसने ये प्राप्त किया वरदान। तो इस प्रकार से जो ये चार पाप ग्रहण किए, उसके बाद सभी लोगों ने बोला भी कुछ करना पड़ेगा, इंद्र को अब इंद्र को मारना पड़ेगा, क्योंकि इंद्र ने मेरे पुत्र विश्वरूप को मार दिया। तो तुष्टा जो उसके पिताजी थे उसने कहा मुझे अब इंद्र का वध करना पड़ेगा, थोड़ा बाहर ले जाइए। तो इस प्रकार से उन्होंने कहा इनका बदला लेना पड़ेगा। तो त्वष्टा जो थे ब्राह्मण, उन्होंने विश्वरूप के मर जाने के लिए इंद्र के मारने के लिए एक शत्रु पैदा किया, एक यज्ञ किया बड़ा। और उस यज्ञ में वो चाहते थे कि जल्दी से एक बड़ा विशालकाय राक्षस पैदा हो जो कि इंद्र का वध कर दे। हतः पुत्रस्ततः त्वष्टा जुहावा इंद्र शत्रवे इंद्र शत्रो विभर्दस्य माचिरम जहि विदिशुम। द्वेष की भावना से इंद्र को मारने के लिए एक राक्षस की उत्पत्ति करी गई।
क्या नाम था उसका? इंद्र शत्रु विवर्धस्य। इंद्र का शत्रु बढ़ जाए, जल्दी से पैदा हो। लेकिन हुआ क्या, अब ये मंत्र के अंदर प्रॉब्लम है। लोग सोचते हैं हम चालीसा पढ़ लेंगे, हमने जी गायत्री याद कर रखा है, हमने जी ये कर रखा है, हमने वो कर रखा है, और अपना जीवन चौपट करके बैठ जाते हैं। लास्ट में दुखी होते हैं और शरीर छोड़ के चले जाते हैं। मंत्र करने में बड़ी प्रॉब्लम है। मंत्रों के कई नियम है, जैसे गायत्री मंत्र है। गायत्री मंत्र को जपने के लिए अतिथि को स्नान करना चाहिए। उसकी वेला कौन सी है? सुबह 6 बजे, दोपहर के 12 बजे, शाम को 6 बजे। रात को 9 बजे गायत्री मंत्र नहीं होता, सुबह 4 बजे गायत्री मंत्र नहीं होता, दोपहर में 2 बजे गायत्री मंत्र नहीं होता। और क्या नियम है? मेरी जिह्वा मेरी तालु को स्पर्श ना करे। जिह्वा तालु होती है ना, तालु, इसको स्पर्श ना करे। मुंह से आवाज ध्वनि नहीं निकलनी चाहिए। लोग कैसेट बजाते हैं आ न न न न न, ये पाप है गायत्री दीक्षा का। उसमें कई नियम है। यहां क्या हुआ, त्वष्टा जो ब्राह्मण थे, देवताओं के गुरु, उन्होंने मंत्र पढ़ा, मंत्र में गड़बड़ हो गई। इंद्र शत्रोर विवर्धस्य की जगह क्या हो गया? इंद्रार शत्रोर विवर्धस्य। सिर्फ श्लोकों में परिवर्तन आ गया। उससे क्या हुआ, इंद्र के शत्रु की बजाय कौन बड़ा हो गया? इंद्र के द्वारा मारने वाला उत्पन्न हो गया। इंद्र को मारने वाला पैदा करना था, इंद्र के द्वारा मारे जाने वाला पैदा हो गया। इतना बड़ा राक्षस पैदा हुआ, लेकिन इंद्र शक्तिशाली रहा क्योंकि वो इंद्र के द्वारा मर जाना है। ये बात सुनकर के तुष्टा को बड़ा गड़बड़ाहट हुई, ये क्या हो गया? तो कभी कभी मंत्र में गड़बड़ होती है। इसीलिए कलयुग में सबसे सावधानी पूर्वक अगर कोई हरे कृष्ण महामंत्र करे, इसमें अगर गड़बड़ भी हो, भगवान उसको स्वीकार कर लेते हैं। हरे कृष्णा हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे। तो जो राक्षस उत्पन्न हुआ उसका क्या नाम था? उसका नाम था वृत्रासुर। क्या नाम था? वृत्रासुर। वृत्रा का मतलब क्या है? कहते हैं येन वृत्ताये इमे लोकस तपस्त्वाष्टा मूर्तिनः। एक व्यक्ति जो कि पूरे के पूरे ब्रह्मांड को कवर कर सकता है, इस पूरे ब्रह्मांड में 14 लोक हैं, बीच में पृथ्वी लोक है, इसके ऊपर पितृलोक है, उसके ऊपर स्वर्ग लोक है, उसके ऊपर महर लोक है, जन लोक है, तप लोक है, सत्य लोक है, नीचे तल है, वितल है, सूतल है, तलातल है, रसातल है, पाताल है, फिर नीचे गर्भोदक सागर है। तो 14 लोकों के अंदर ये, इसको प्लेनेटरी सिस्टम कहते हैं, 14 लोकों का सिस्टम।
इन 14 लोकों को पूरा कवर कर लिया था वृत्रासुर ने। वृत्रा का मतलब होता है जो पूरे सबको कवर कर दिया। ये ना वृत्ता इमे लोकम, पूरे के पूरे लोकों को कवर कर लिया था। इतना शक्तिशाली था, लेकिन उससे इंद्र नहीं मारा जा रहा है, इंद्र के द्वारा मारना है, लेकिन बहुत बलशाली है। इतने बड़े को मारे कैसे, इंद्र भी मारे तो मारे कैसे। तो इंद्र को बोला गया, देवताओं ने प्लान बनाया, चलो जाएंगे भगवान की प्रार्थना करेंगे। अब फिर इंद्र को भगवान की आवश्यकता पड़ गई। तो भगवान की प्रार्थना कैसे की जाती है? भगवान की प्रार्थना की जाती है कीर्तन करके, नाम जप करके, है ना। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा।
Krishna Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare
हाँ, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare.
Govind बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो हरि
गोपाल
हाँ, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो
हरि गोपाल।
राधा रमन हरि गोविंद बोलो, राधा रमन
गोविंद।
गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो,
गोविंद बोलो हरि गोपाल।
राधा रमन हरि गोविंद बोलो, राधा रमन बोलो बोलो, राधा रमन हरि गोविंद बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो राधा रमन हरि गोविंद बोलो। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Ram Hare Ram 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 Hare Hare. Govind बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो, गोविंद बोलो हरि गोपाल बोलो, गोविंद बोलो राधा रमन हरि गोविंद बोलो। श्याम बोलो श्याम बोलो राधे श्याम बोलो, श्याम बोलो श्याम राधे श्याम बोलो, राधे श्याम बोलो, श्याम बोलो श्याम बोलो राधे श्याम। हाँ श्याम बोलो श्याम बोलो राधे श्याम बोलो। हाँ हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। निताई गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल, निताई गौरा हरि बोल, निताई गौरा हरि बोल, निताई गौरा हरि। गोविंदा बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोविंदा बोलो बोलो। हे गोविंदा बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोविंद बोलो। हे गोविंदा बोलो हरि गोपाल बोलो, राधा रमन हरि गोविंदा बोलो।
गोविंद हरि गोपाल राधा रमण हरि गोविंद।
ताई गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। निताई गौरा हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो इस प्रकार से वृत्रासुर जो कि सभी लोगों को कवर कर गया था, सबको उसने अपने बल रूप से पूरा का पूरा कवर कर दिया था। इस प्रकार से हम देखते हैं कि भगवान की शरण में जाने वाला व्यक्ति ज़रूर ही इस भौतिक संसार के तकलीफ़ों से बच जाता है। श्रीमद भागवत के 10वें स्कंद में सुंदर श्लोक आता है, बोला गया, समाश्रिताये पाद पल्लव प्लवम महत्पदम पुण्य यशो मुरारे भवाम्बुधिर्वत्स पदम परम पदम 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 यत विपदाम न तेषाम। क्या अर्थ है? समाश्रितम ये पाद पल्लवम ये, जिस व्यक्ति ने भगवान श्री कृष्ण के कमल चरणों को ग्रहण किया है, पाद पल्लवम ये महत्पदम पुण्य यशो मुरारे, भगवान के जो चरण हैं इतने शक्तिशाली, इतने सुंदर हैं कि उन चरणों को दुनिया पाना चाहती है। क्या कहते हैं भक्त, क्या कहते हैं? भगवान के चरण पाना चाहते हैं कि नहीं? सब लोग कहते हैं भगवान के चरणों से आसक्ति करो, भगवान के चरण पाना चाहते हैं सभी लोग। भवाम बुधिर वत्स पदम परम पदम, इस संसार में इतने संकट हैं, इन सभी संकटों से पदम पदम यत विपदाम, कदम कदम पर दुख फैले हुए हैं, लेकिन फिर भी लोग इन दुखों से बाहर आने के लिए भगवान के चरणों को नहीं पकड़ते हैं। किसको पकड़ना चाहिए? भगवान के, किसको पकड़ना चाहिए? भगवान के चरणों को। भगवान के चरण ऐसे हैं कि स्वयं भगवान भी अपने चरणों को पकड़ना चाहते हैं। पकड़ते हैं कि नहीं? तो एक बार बताते हैं कि मार्कंड ऋषि ने भगवान से बोला, भगवान मैं आपकी माया देखना चाहता हूं। और भगवान ने अपनी माया दिखाई। क्या दिखाई? जगन्नाथपुरी धाम में एक स्थान है, उसका नाम है मार्कंड सरोवर, और वहां पर भगवान ने उनको अपनी माया का दर्शन कराया। भगवान कहते हैं देखो मार्कंड ऋषि, तुम्हारी इच्छा है मैं तुम्हें दिखाऊंगा, लेकिन घबराना नहीं। देखते देखते ही चारों तरफ जलमग्न पृथ्वी हो गई और पृथ्वी पर एक वट वृक्ष, बरगद का पेड़, उसके नीचे बरगद के पत्ते के ऊपर लेटे हुए ठाकुर जी का छोटा बाल रूप, जिसमें वो अपने ही अंगूठे को मुख से चूस रहे हैं, पी रहे हैं। तो भगवान भी अपने चरणों को क्यों चूसते हैं? आचार्य बताते हैं भगवान भी देखना चाहते हैं मेरे पैरों में ऐसा है क्या जो दुनिया मेरे पैरों के पीछे पड़ जाती है। तो मार्कंड ऋषि ने कहा इतना सुंदर स्वरूप है, और उनका सुंदर स्वरूप देख करके बड़े प्रसन्न हुए, उनके पास जाना चाहते थे। जैसे ही पास गए, भगवान ने एक सांस भरी, सांस के साथ ही मार्कंड ऋषि पेट में चले गए। देखते हैं पेट में, फिर पेट के अंदर एक बहुत बड़ा ब्रह्मांड है, उस ब्रह्मांड में सब कुछ जलमग्न है, केवल एक वट वृक्ष के नीचे एक बच्चा लेटा है, अपने पैर के अंगूठे को चूस रहा है, और वहां खड़े मार्कंड ऋषि देख रहे हैं। पास गए, वहां पे पेट के अंदर गए, वहां जाकर क्या देखते हैं, फिर से भगवान कृष्ण ने किया, फिर उनके पेट के अंदर चले गए। ऐसे 7 बार हुआ। 7 बार हुआ तो मार्कंड ऋषि के तो सांस ऐसे ब्लड प्रेशर तेज हो गया, बोले क्या हो गया, ऐ तो फंस गया माया में। माया इस शब्द का अर्थ है जो नहीं है वही माया है। ये संसार नहीं है, दिखता है मेरा परिवार है, यही परिवार के लोग जो आज परिवार के हैं शमशान में ले जाते हैं तो वो परिवार क्यों नहीं दिखता है? तब भी तो आप हैं, क्योंकि आपके शरीर से आप निकल चुके हैं, जो आप हैं यानी आत्मा।
लोग सोचते हैं मेरे शरीर में आत्मा रहती है, लेकिन मेरे शरीर में आत्मा नहीं रहती है, मैं आत्मा इस शरीर में रहता हूं। तभी तो मैं अपना शरीर छोड़ देता हूं, शरीर छोड़ करके मैं चला जाता हूं अपना। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि लोग इस संसार में पदम पदम यत विपदम, लेकिन भगवान की शरण में जो जाते हैं वो लोग भगवान की कृपा ऐसी प्राप्त करते हैं, सारी तकलीफों से बाहर निकल जाते हैं। तो हमारे एक भक्त हुए जिन्होंने 12वीं शताब्दी में भारत में, बिल्वा मंगल ठाकुर, उन्होंने बहुत सुंदर एक मुकुंद अष्टकम, बाल मुकुंद अष्टकम लिखा और वो गाते हैं। क्या गाते हैं? करारविंदेन पदारविंदं मुखारविंदे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। करारविन्देन पदारविन्दं मुखारविन्दे विनिवेशयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। करारविंदे न पदारविंदम, करार यानी कि हाथ, करारविंदे न पदारविंदम, अपने पैरों को पकड़ रखा है। किससे? हाथों से अपने पैरों को कृष्ण ने पकड़ा है। मुखार विंदे विनिवेशयंतम, अपने मुख के अंदर प्रवेश करा रहे हैं अपने पैरों को। वटस्य पत्रस्य पुटे शयानम, उस वट पत्र के ऊपर शयन करते हैं। कौन? बालम मुकुंदम मनसा स्मरामि, मेरा मन उनका स्मरण करता है। इंदिवर श्यामलम कोमलांगम, इंदिवर श्यामलम कोमलांगम, इंद्रादिदेव अर्चित पाद पद्म, इंद्रादिदेव अर्चित पाद पद्मम, सनातन कल द्रममाश्रितां ये, सनातनं कल द्रमदाश्रितां ने, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। करारविन्देन पदारविन्दं मुखारविन्देन विन्वेषयन्तं वटस्य पत्रस्य पुटे शयानं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। इंद्रिवर श्याम कोमलांगम, भगवान के अंग कैसे हैं? कृष्ण के अंग कोमल अंग है, कृष्ण के अंग कोमल अंग है, कोमल अंगम। कौन उनकी पूजा करता है? इंद्र आदि देव अर्चित पाद पद्म। इंद्र ने यहां पर पूजा करी, इसीलिए हमने आपको स्मरण कराया। इंद्र ने भगवान की उपासना करी। यानी कोई व्यक्ति कहे ना स्वर्गवासी हो गए जी, अरे स्वर्गवासी की बात कर रहे हैं, स्वर्ग का राजा भी कृष्ण की पूजा करता है, शिवजी भी कृष्ण की पूजा करते हैं, पार्वती भी कृष्ण की पूजा करती हैं, और तो क्या कहें कि सारे के सारे ब्रह्मा विरंच जितने भी हैं सब भगवान की पूजा करते हैं। सनातन कल्प द्रुमद आश्रिताम ने, सबकी इच्छा पूरी करने वाले भगवान बालम मुकुंदम मनसा स्मरामि, मेरे मन में स्मरण रहे उस बाल मुकुंद की उस मूर्ति का, बिल्व मंगल ठाकुर कहते हैं। तो ऐसे भगवान की उपासना कीर्तन जब किया तो भगवान ने एक उपाय बताया। भगवान कहते हैं देखो, अगर तुम चाहते हो इस वृत्रासुर का वध करना ना, तो तुमको एक काम करना पड़ेगा, तुमको दधीची ऋषि के पास जाना पड़ेगा और दधीची ऋषि से जाकर के उनकी अस्थियां, हड्डियां मांगनी पड़ेंगी और उस हड्डियों से एक वज्र बनाओ, उस वज्र से तुम इस वृत्रासुर का वध कर सकते हो। कितना सरल है ना। ऐसे बोलते हैं ना, जाकर के बकरी का बच्चा पकड़ लो और बस उसको बांध दो, यही करना है। दधीची ऋषि बहुत बड़े ऋषि हैं। कोई आपके पास आकर कहे मुझे अपनी हड्डी दे दो, दे दोगे? लोग अपने परिवार के लोगों के लिए भी नहीं देते हैं, तो देवताओं के लिए कैसे एक ऋषि दे देंगे? तो इस प्रकार से दधीची ऋषि के पास जाकर के उन्होंने बोला कि भाई हमें देवताओं ने स्तुति करी, हमें भगवान ने बोला है कि आप हमें अपनी हड्डियां दे दीजिए। कह रहे ऐसे कैसे दे दूं? मना कर दिया उन्होंने। अब देवता तो बड़े परेशान हो गए, बोले इधर वृत्रासुर बड़ा होता चला जा रहा है और वृत्रासुर ने सारे लोगों को समाप्त कर दिया है, हमारा स्वर्ग तो हाथों से गयो। अरे बाबा गयो, हाथ से गया, स्वर्ग तो चला गया, ये वृत्रासुर सब ले जाएगा। और इंद्र मारे कैसे? क्योंकि इंद्र के पास वज्र नहीं है और वज्र के लिए उसको दधीची ऋषि की हड्डी चाहिए, उन्होंने मना कर दिया, फंस गए।
तो यहाँ पर देवताओं ने इंद्र से बोला कि देखिए, दधीचि ऋषि से बोला, ऐसा मत करिए, भगवान की इच्छा है, भगवान की इच्छा के खिलाफ जाएंगे, तो आप कृपा कर हमारे इस कार्य में हमारी मदद करिए। तो यहाँ पर जो है दधीचि ऋषि ने क्यों मना किया ये बताया जाता है कि क्यों दधीचि ऋषि ने अपने इस रूप को देने से मना कर दिया। शास्त्र में वर्णन है श्रीमद् भागवतम के छठे स्कंद में, तथा अभियाचितो देवः ऋषि अर्थवाणो महान मोदमान वाचेदं प्रहसन्न इव भारतः। तथा अभियाचित देव ऋषि अर्थवाणम। दधीचि ऋषि के पिताजी का नाम है अर्थव ऋषि। अर्थव ऋषि के पुत्र हैं दधीचि ऋषि। महान, इनको कहा बड़े महान हैं, मोद महान, प्रसन्न होकर के अत्यंत उदार हैं। देवताओं ने शरीर मांगा, उनकी हड्डियां मांगी तो वो तैयार नहीं हुए। क्यों नहीं हुए? तो आचार्य वर्णन करते हैं, शुकदेव गोस्वामी कहते हैं उन्होंने क्यों मना किया? विनोद में मना किया, हंसी में मना कर दिया। जैसे बच्चा कोई बोले पिताजी से, पिताजी पिताजी मुझे थोड़ा सा दाम पैसा दे दो ना, तो पिता कहते नहीं नहीं मेरे पास, मैं तो गरीब हूँ। जबकि पता है उसको कि पिताजी के पास धन है और पिताजी को भी पता है मेरे पास धन है, लेकिन बच्चे को विनोद में, हास्य में कहते हैं नहीं नहीं मैं तो गरीब हूँ, मेरे पास नहीं, जा अपनी माँ से मांग ले। हास्य में ऐसा बोला है। तो उन्होंने भी हास्य में कह दिया, क्योंकि यहाँ पर वो चाहते थे जब मेरा अंत होने ही वाला है तो क्यों ना ठाकुर जी की कुछ गुणगान सुनकर के अंत हो, क्योंकि अगर मैं मना करूंगा तो देवता लोग क्या करेंगे, भगवान का गुणगान करेंगे, अरे आप भगवान की बात नहीं मानते तो भगवान जानते कौन है, हाँ बताओ ना कौन है। तो भगवान का गुणगान सुनने का मौका मिलेगा। अंत में भगवान का नाम सुनूंगा, भगवान के गुणगान सुनूंगा तो भगवान का धाम प्राप्त होगा। यम यम वापि स्मरण भावम त्याजन्ति अंत कलेवरम ताम ताम एव तिह कौन्तुवे तदा सद्भाव भावितः। गीता में भगवान कहते हैं जो व्यक्ति अपने अंत समय में जैसा स्मरण करता है उसको अगला शरीर वैसा ही मिलता है। आप अंत में कुत्ते का स्मरण करेंगे, हाय मेरा डॉगी, तो अगला जन्म किसी के घर में घूम रहे होंगे। आप अंत में स्मरण करेंगे हाय मेरी बिटिया, तो क्या बनेंगे, किसी के घर में पुत्री बनकर जन्म होगा। हाय मेरा बेटा, किसी घर में पुत्र बनकर जन्म होगा। तो इसलिए अंत में क्या स्मरण आएगा? अंत के स्मरण के लिए पूरा जीवन तैयारी है। आज जो सोच रहे हैं वही अंत में स्मरण आने वाला है। बहुत भाग्यशाली लोग होते हैं जिनको अपने अंत के समय में भगवान का स्मरण, भगवान की कथा सुनने को मिलती है। आज तक केवल एक ही ऐसे हुए हैं, कौन? भीष्म पितामह। पितामह भीष्म ने अपने अंतिम समय में भगवान कृष्ण का इंतजार किया और भगवान कृष्ण उनको दर्शन देने के लिए आए, क्योंकि उनके पास इच्छा मृत्यु का वरदान है। आपके पास है कोई है यहाँ पर जिसको इच्छा मृत्यु हो कि मैं अपनी इच्छा से मरूंगा, गीता पे हाथ रख के कसम खाता हूं, ऐसा है कोई?
तो आपको ये भी नहीं पता कि कल हमारी मृत्यु ना लिखी हो, और कल ही लिखी होगी और अंत में कथा ना सुनी हो तो क्या मिलेगा? जो सोच रहे होंगे वैसा ही होने वाला है। तो अपनी सोच को बदलने के लिए भागवत कथाएं हमें अपना दर्शन कराती है, अपने अपने बारे में नॉलेज देती हैं। इसको कहते हैं, भागवत को बोला जाता है शीशा दिखाना। क्या कहते हैं? शीशा दिखाना। जैसे एक बार एक बुढ़िया माता थी, वो एक मेले में गई और मेले में जाके कहती है मुझे शीशा खरीदना है, शीशा खरीदना है, मिरर जिसमें चेहरा देखते हैं, आईना, मुझे शीशा खरीदना है। अच्छा शीशा खरीदना चाहती हो, ले लो, ये 10 रुपये का है, ये वाला 20 रुपये का है, ये वाला 30 रुपये का है। कह रही अरे बहुत महंगा देते हो, जब मैं 14 साल की थी तब मेले में आती थी, तब तो 1 रुपये का देते थे, अभी 30 रुपये का दे रहे हो। तब तुम बोलते थे 10 पैसा, 20 पैसा, 1 रुपया, अभी तुम 30 रुपये का शीशा देते हो, इतना महंगा क्यों कर दिया? बोला कि शीशा उठाइए और जरा शीशे को देखिए। शीशे को देखा तो क्या देखा? झुर्रियां पड़ गई हैं, कुरूपता आ गई है, बूढ़ापा आ गया है। कहा जब तुम आती थी तब 14 साल की थी, अभी तुम 80 साल की हो, तुम्हारी उम्र में परिवर्तन हो गया है, लेकिन तुम्हारे मन से तुम्हें लगता है अभी तो मैं कौन हूं। तो आपको भी लगता है, इसीलिए तो याद है सबको ये डायलॉग, <laughs> अभी तो मैं जवान, अभी तो मैं जवान। लेकिन है क्या, दिन दिन घड़ी की टिक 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 सुनकर के घबराहट होनी चाहिए। एक एक दिन जा रहा है, कौन सा दिन अंतिम क्षण होगा मालूम है? कोई बोलते नहीं नहीं शरीर स्वस्थ रहेगा ना, शरीर फिट रहेगा तो नहीं मरेंगे। अभी कोई व्यक्ति इंटरव्यू दे रहा था, मैं देख रहा था, वो व्यक्ति रोज एक्सरसाइज करने जाया करता था, शरीर को स्वस्थ बना रखा था एकदम, कंपटीशन जीते हुए थे, बहुत सारे न्यूट्रिशनल डाइट लेता था। एक दिन हार्ट अटैक हो गया उसको जिम के अंदर ही, 30 साल की उम्र में ही उसके स्वस्थ शरीर से उसको जाना पड़ गया। तो कहीं गारंटी नहीं कि 80 साल पे मरेंगे, 60 पे मरेंगे, 50 पे मरेंगे, 10 पे मरेंगे। छोटे छोटे बच्चे पैदा होते हैं, साल भर के बच्चे मर जाते हैं। तो मृत्यु कभी भी घेर लेगी। लेकिन हम ये भूल गए, हमें लगता है नहीं नहीं दूसरे मरते हैं, हम थोड़ी मरेंगे। और ये बात सोच करके हम अपने ही जीवन में बड़े सुखी संपन्नता को सोचने लगते हैं। दुकान पर काम चल रहा है, ठीक है, कथा सुनने कौन जाएगा, दुकान इंपॉर्टेंट है ना यार, ये कथा वथा तो चलती रहेंगी। ये सब जो सोचता है वो व्यक्ति ग्रसित संसार का मायाबद्ध जीव, उसको पकड़ रखा है माया ने, मगरमच्छ ने उसका पांव पकड़ा हुआ हाथी का पूरा, निकल नहीं पाएगा। फिर कृष्ण को जब पुकारा तो फिर भगवान ने आकर के उस हाथी का, गजेंद्र का मोक्ष किया, तब हाथी के उस मगरमच्छ की उस पकड़ से बाहर निकाला। तो हम देखते हैं कि लोग फंसे हुए हैं संसार में चूहे के जैसे। चूहा क्या करता है, अपना बिल बनाता है अच्छा, कितने लोग जानते हैं सांप का बिल? देखा है सांप का बिल या सुना है किसी ने सांप का बिल? हाथ खड़ा करके बताइए, सांप का बिल नहीं सुना? सुना है आपने? सुना है? और इधर नहीं सुना? पीछे सांप का बिल नहीं सुना आप लोगों ने? कौन सी दुनिया में लीन रहते हो? सांप का बिल होता है, लेकिन सांप कभी बिल नहीं बनाता। कौन बनाता है? चूहा। चूहा बनाता है। मैंने एक दिन देखा था, एक दिन मैं बैठ के जप कर रहा था, हमारे घर के पास एक मंदिर है, उस मंदिर के पास एक पेड़, पेड़ के पास एक चूहा है। चूहा क्या करता था, पेड़ के इधर से घुसता था, इधर से बाहर निकलता था। मैंने कहा ये जादू कर रहा है, अभी तो इधर था, अब इधर नीचे से उसने टनल बनाया था पूरा, इधर से घुसता, इधर से निकलता, इधर से घुसता, इधर से निकलता। तो चूहा एंट्री गेट और एग्जिट गेट बनाता है अपने घर के, यहां से एंट्री करूंगा, यहां से एग्जिट करूंगा। अंदर कंपार्टमेंट बनाता है 4, 1 2 3 4 ऐसे। और आपके घर में आएगा, वहां से रुई ले जाएगा, चावल के दाने ले जाएगा, अन्न का खाएगा कुछ नहीं, वो भागेगा बिल की ओर और बिल में जाकर इकट्ठा करेगा, इकट्ठा करेगा, इकट्ठा करेगा, इकट्ठा करेगा, इकट्ठा करेगा। और सांप बैठा बैठा देखता रहता है, ओ कर ले मेहनत, कर ले, कर ले। और चूहा लगा रहता है रात दिन, रात दिन, रात दिन। और फिर क्या होता है, जब अंदर जाने को बैठा होता है, सांप कहता है, सूंघता है, अंदर है, अब इसे खाऊंगा और इसके बिल में रहूंगा। शास्त्र कहते हैं इसको अजगर वृत्ति। अजगर की वृत्ति है। अजगर वृत्ति क्या है? वो मेहनत करेगा या के खाएगा। तो सांप बड़ा समझदार है, वो क्या करता है, जो एग्जिट गेट है जहां से निकला जाएगा वहां अपना फन लगा के कोबरा बैठ जाता है मुंह खोलकर, और अपनी पूंछ को उसके एंट्री गेट में डालता है अंदर। जब एंट्री गेट में डालता है तो चूहा डरता है, कहता है देखो एग्जिट गेट पे भागने का समय आ गया, मृत्यु आ गई, पीछे पूंछ है, सांप आ रहा है। वो समझता नहीं सांप है कि पूंछ है, वो भागता है। और जब भागता है तो किधर भागेगा? किधर भागेगा? निकासी द्वार, एग्जिट की तरफ। और वहां कौन बैठा है? सांप बैठा। बचेगा? गप करके खा लेगा। और जैसे ही खा लेगा मृत्यु हो जाएगी। यही हमारा जीवन है। हम लोग भी चूहे के जैसे, इसको कहते हैं मूषक न्याय। मूषक की तरह रात दिन मेहनत करते हैं, जोड़ते रहते जोड़ते रहते जोड़ते रहते जोड़ते रहते जोड़ते रहते हैं। इधर से कोरोना आ गया, भागे इधर, ये बचा लेगा। <laughs> वो पता चला हार्ट अटैक से मर गए, कोरोना से बच गए थे, हार्ट अटैक से मर गए। मृत्यु तो आने ही वाली है, किधर भागोगे? कहीं नहीं भाग सकते। घर में घुस करके खा जाएगी, बाथरूम के अंदर मर जाते हैं लोग, कहाँ भागेंगे कहाँ इससे ज़्यादा। तो लोग डर से व्याप्त रहते हैं। उसके बाद मृत्यु तो आनी ही आनी है, निश्चित है। लेकिन जब तक जीवित हैं तब तक उनको आईना कौन दिखाएगा कि तुम कौन हो? वो आईना दिखाती है श्रीमद भागवत। तुम कौन हो, कहाँ फंसे हुए हो, निकलते क्यों नहीं संसार से? ये सब बातें दधीचि ऋषि ने देवताओं को सुनाई कि मैं भगवान का गुणगान सुनना चाहता था, इसीलिए मैंने तुम्हारे से इस तरह का विनोद किया, हास्य किया।
उन्होंने कहा दो प्रकार के लोग होते हैं, एक होते हैं दाता, एक होते हैं मांगने वाले, एक होते हैं देने वाले। तो कौन सा बनना चाहिए, मांगने वाला, देने वाला? फिर भी नहीं देते लोग। अभी हम बोलेंगे हमारे मंदिर का निर्माण हो रहा है, सब लोग दीजिए, सब चले जाएंगे टहल करके, कोई नहीं देगा। बोलने के लिए नहीं है, वृत्ति में लेकर आओ। भगवान ये नहीं देखते कि तुमने क्या दिया, भगवान देखते तुमने क्या देने से अपने को रोक लिया, क्योंकि सब कुछ तो भगवान का है। और जितने पर तब आप बोलते हो ये मेरा है, उतना रावण वृत्ति से आपने लक्ष्मी जी को अपना करने की इच्छा व्यक्त की है। ये संसार में बांधता है। धन भगवान की सेवा में लगाने के लिए होता है, तन भगवान की सेवा में लगाने के लिए, मन भगवान की सेवा में है। तन मन धन देना चाहिए। तेरा तुझको अर्पण क्या लागे, लेकिन जब लेगन लगाने की बात आती है तो कहते नहीं नहीं जी, ये तो खाली आरती में गाने के लिए, देने के लिए कुछ नहीं हमारे पास। हम झूठे हैं, हम सच नहीं हैं, सत्य का साथ नहीं दे रहे हैं। तो दो प्रकार के लोग हैं, दाता हैं और स्वीकार करने वाले हैं। तो दधीचि ऋषि ने कहा मैं दाता बनूंगा, मैं तुमको जरूर अपनी हड्डियां दूंगा। और उन्होंने कहा वैष्णव कैसा होता है? वैष्णव होता है परा दुखे दुखी, दूसरे के दुख में दुखी होता है। और व्यक्ति को अपने इस शरीर का इस्तेमाल जरूर परोपकार के लिए करना चाहिए। किसके लिए करना चाहिए? परोपकार। कहते हैं यहां पर श्रीमद भागवत में आता है, यह अध्रुवेण आत्मना नाथ ना धर्म ना यशः पुमान इर्हते भूत दयाय स शोच्य स्थावरेरपि। यह अध्रुवेण आत्मना, अध्रुवेण, ये शरीर ध्रुव नहीं है, परमानेंट रहने वाला नहीं है, टेम्परेरी है। कितने साल चलेगा? 10 साल, 20 साल, ज्यादा से ज्यादा 100 साल। अध्रुवेण आत्मनः, यहां पर आत्मा शब्द शरीर के लिए इस्तेमाल किया गया है। यह ध्रुवे अध्रुवेण आत्मनः, ये ध्रुव नहीं रहने वाला है। क्यों इससे इतने आसक्त हो गए हो? न धर्म न यशः पुमान, इससे ना तुमने धर्म का कार्य किया, ना ही तुमने इसे यश पाने का कोई काम किया। तुलसीदास जी बोलते हैं एक जगह पर, वृक्ष कबहु ना फल भके, नदियां पिए ना नीर। वृक्ष कभी भी अपने फल को नहीं खाते हैं और नदियां कभी अपने जल को नहीं पीती हैं। वृक्ष कभऊ ना फल भके, नदियां पिए ना नीर, तुलसी परोपकार को मानव धरे शरीर। ये शरीर किस लिए मिलता है? परोपकार के लिए। तो क्या है परोपकार? क्या है परोपकार? किसी को मिठाई दे देना, दवाई दे देना, सबसे बड़ा परोपकार है व्यक्ति को भगवान का नाम दे देना, ये सबसे बड़ा परोपकार। गोपियां कहती हैं भगवान कृष्ण से कि सबसे बड़े दाता वो हैं जो आपके नाम का वितरण करते हैं, आपकी कथाओं का वितरण करते हैं। क्यों? भगवान की कथाएं शांति प्रदान करती हैं, शक्ति प्रदान करती हैं, दिशा प्रदान करती हैं, हमको हमसे मिलाती हैं, हमको हमारा आईना दिखाती हैं। तो ये सबसे बड़े दाता हैं। गोपियां गोपी गीत में गाती हैं, तव कथामृतम तप्त जीवनं कविभिरीणितं कल्मषापहं श्रवणमङ्गलं श्रीमदाततं भुवि गृह्णन्ति ये भूरिदा जना, भुवि गृह्णन्ति ये भूरिदा जना। आपकी कथाएं जो हैं श्रवण मंगलम, जैसे किसी के कान में आपकी कथा प्रवेश करती है उसके जीवन से उसकी व्यथा चली जाती, सारी तकलीफें चली जाती हैं। भगवान की जो सुनते हैं हरि कथा चली जाती है जीवन से व्यथा, उसके जीवन से व्यथा चली जाती है हरि कथा सुनने से। तो इसीलिए व्यक्ति को जरूर भगवान की कथाएं सुननी चाहिए। और सबसे बड़ा दाता बनने के लिए पहले सुनो, सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ। ऐड आता है ना FM radio, सुनो सुनाओ लाइफ बनाओ, खुद सुनो दूसरों को सुनाओ, सुनते रहो सुनाते रहो, सुनते रहो। हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। तो जैसे ही कोई व्यक्ति भगवान के सहारा लेता है, इस संसार का सबसे बड़ा कार्य, उपकृत्य कार्य यही है, भगवान का नाम देना, भगवान को याद दिला देना। इस संसार का सबसे बड़ा कार्य यही है। व्यक्ति बोलेगा कैसे सबसे बड़ा कार्य है भगवान का नाम याद दिला देना? क्या किसी गरीब को खाना खिला देना यह बड़ा कार्य नहीं है? क्या किसी को वस्त्र दान दे देना यह बड़ा कार्य नहीं है? क्या किसी को दवाई दे देना यह बड़ा कार्य नहीं है? आइए आज आपको इस पर एक प्रसंग सुनाते हैं, फिर आप ही को इसका उत्तर देना। एक बार एक परिवार था, उस परिवार में माता पिता ने अपने बच्चे को पढ़ा करके विदेश भेज दिया। कहां भेज दिया? विदेश भेज दिया। सारी प्रॉपर्टी लगा दी पढ़ाई में, जितना कमाया था खुद किराए के मकान में रहने लग गए। अब सोचा यह था विदेश जाएगा, पैसे कमाएगा, वापिस आएगा, फिर हमारा ख्याल रखेगा। इसीलिए तो पढ़ाते हैं बच्चों को, है ना। लोग चाहते हैं कि मेरा कार्य पूर्ण हो, मेरा कार्य पूर्ण हो, बुढ़ापे की लाठी का सहारा बन जाए। भेज दिया, लेकिन वो वहां जाकर के शादी कर लिया, रहने लगा, भूल गया माता पिता को। तो उसके मित्रों ने मंडली बनाई, कहा देखो कैसा है, अपने माता पिता को भूल गया, हमारा कर्तव्य है इनके माता पिता की सेवा करना, चलो चलो इनके पिताजी की सेवा करेंगे, माताजी की सेवा करेंगे। तो एक मित्र बोला कि देखो मैं ना इनके पूरे वर्ष के कपड़ों का इंतजाम करूंगा। किसका? कपड़ों। दूसरा बोला मैं इनके पूरे वर्ष के खाने का इंतजाम करूंगा, भोजन का। किसका? खाने भोजन का। तीसरा बोला मैं इनके पूरे वर्ष की दवाइयों का इंतजाम करूंगा। किसका?
चौथा मित्र बोला, एक बात बताओ, हम वस्त्र देंगे, भोजन देंगे, दवाई देंगे, ये कर्तव्य तो इनके पुत्र का नहीं है, हम क्यों करें, इनके पुत्र को सीखना चाहिए। करो, उसको समझाएगा कौन? चौथा मित्र बोला मैं जाऊंगा। अपने पैसे खर्च करके विदेश गया। विदेश जाकर के उनको अपने मित्र से बोला, तुम क्यों नहीं चलते, तुम्हारे माता पिता तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। कहा सच में? जब काफी सारी बात सुनी तो मित्र के साथ हो लिया, आ गया। भारत में आया तो माता पिता अश्रुपूरित नेत्रों से उसका लिंगन किया, अरे हमारा पुत्र आ गया, आजा बेटा आजा, गले लगाया, बड़े खुश हुए। अब आपसे मेरा प्रश्न है, इन चार मित्रों में से सबसे ज्यादा परोपकार का कार्य किसने किया? हाँ जी, हाँ जी, ये बोल रही है चौथे ने किया। पीछे वाले? चौथे ने। आप पीछे प्रभु जी व्हाइट शॉल में बैठे हैं, चौथे ने, दूसरे ने, चौथे। इधर प्रभु जी चौथे। क्यों क्यों चौथे ने क्यों किया? माँ बाप से मिला। तो ऐसे ही हमारे संसार में माँ बाप कौन है? परम पिता परमेश्वर भगवान। भगवान गीता में कहते हैं, सर्व योनिषु कौन्तेय मूर्तये संभवान्ति याम तासाम ब्रह्म महद योनि अहम बीज पदा पिता। मैं सबका पिता हूं। कृष्ण गीता में दहाड़ के कहते, छाती फाड़ के कहते हैं, मैं हूं सबका पिता। अब बताओ, अपने पिता को कृष्ण को भूले बैठे हो, जो व्यक्ति कृष्ण से मिलवा दे वो सबसे अच्छा हुआ कि नहीं हुआ? अभी आप ही ने इसका उत्तर दिया है। अब किसी को दवाई दे देना, कपड़े दे देना परोपकार नहीं है। सबसे बड़ा परोपकार जो हम यहां पर आपके लिए करने आए हैं कि आपको कृष्ण से मिलवा रहे हैं, अपना खर्चा करके आ गए इधर, बोले जाएंगे, अपनी मेहनत करेंगे, लोगों को समझाएंगे, शायद हमारा मित्र समझ जाए कि तेरे पिता तेरा इंतजार कर रहे हैं। जाकर के दवाई देकर के आ जाना या खाना बांट के आ जाना, ये परोपकार नहीं है, ये छोटा परोपकार है। बड़ा परोपकार है तुम्हारे तुम्हारे माता पिता, पिता परमेश्वर राधा कृष्ण से मिलवा देना, सबसे बड़ा परोपकार है, है ना। तो ये करना है हमको। नदियां कभी अपना जल नहीं पीती हैं। अगर नदियां जल पीने लग जाएं तो हमारे घर में पानी आना बंद हो जाएगा। अगर वृक्ष अपना भोजन खाने लग जाए, खुद ही फल खाने लगे, तो इस संसार में अगर हमारी कोई योग्यता है ना, मैं अच्छा बोल सकता हूं, मैं अच्छा गा सकता हूं, मुझे किसकी सेवा में लगा देना चाहिए? अपने परम पिता परमेश्वर की सेवा में लगाना चाहिए। मेरे पास धन है तो धन लगा दो, तन है तो तन लगा दो, और तन नहीं है, धन नहीं है तो मन तो लगा ही दो कम से। और सबसे पहले व्यक्ति को अपना धन लगा देना चाहिए। क्यों? जहां धन लगा होता है वहां पर मन लग जाता है। मान लो आपने एक प्लॉट खरीदा, 2-5 मित्रों ने मिलकर के, धन लग जाएगा तो अपने आप ही आपका मन लगा रहेगा, अरे यार मेरा एक प्लॉट है, उसका क्या हुआ, वो कब मुझे मिलने वाला है, कब मिलने वाला है। जहां धन लगता है वहां मन लगता है, और जहां मन लगता है वहां तन ऑटोमेटिकली जाता है देखने के लिए भी मेरे प्लॉट का क्या हुआ। तो ठाकुर जी की सेवा में सबसे पहले धन को लगा देना चाहिए। धन लगाने से क्या लगता है? मन लगता है, और मन लगने से फिर तन लगता है।
ये प्रक्रिया है, शास्त्रों में बताई गई है। इसीलिए पहले जमाने में लोग अपनी कमाई का 50% ठाकुर जी की सेवा में लगाते थे। कम से कम 10% तो लगाना ही चाहिए जितना कमाते हैं। धन लगाएंगे तो मन लगेगा, मन लगाएंगे तो तन भी लग जाएगा। तो इस तरह से दधीची ऋषि ने ये सारी चर्चा करी और कहा मैं जानता हूं परोपकार क्या है, अब मैंने हरी चर्चा कर ली है, मैं तैयार हूं तुमको अपना शरीर देने के लिए। और उन्होंने देखते देखते ही अपने शरीर को अंत किया। किसके लिए? ताकि देवता प्रसन्न रहे। अपने शरीर का इतना बड़ा उन्होंने परोपकार किया। और उस हड्डी से वज्र बना, जो कहते हैं ना इंद्र का वज्र, भगवान श्री कृष्ण के चरणों में 19 चिन्ह हैं। उन 19 चिन्हों में से एक चिन्ह वज्र का चिन्ह भी है, क्योंकि वो भगवान का है। बाद में इंद्र को दे दिया गया है तो भगवान का ना। भगवान ने तो अगर देवताओं को स्तुति ना करी होती, भगवान ने गाइडेंस ना दी होती, तो वज्र आता कहाँ से। और दधीची ऋषि ने भी कृष्ण इच्छा से इस वज्र को प्रदान किया। और उस वज्र के साथ युद्ध चला वृत्रासुर से। कितने साल युद्ध चला बता सकते हैं? कितने साल युद्ध चला? सतयुग से शुरू हुआ, सतयुग के अंत में शुरू हुआ था नर्मदा नदी के किनारे, और चलते चलते सारे युग बीत गए। 12 करोड़ 4 लाख वर्ष पहले ये युद्ध हुआ। 12 करोड़ 4 लाख वर्ष पहले। अब लोग बोलते हैं कृष्ण तो द्वापर युग में आए ना, अभी आए वृंदावन में। अजी आप बात करते हैं कृष्ण भगवान भगवान है। हाँ, यहाँ लिखा है भागवत में 12 करोड़ 4 लाख वर्ष पहले कृष्ण भक्ति का ज्ञान दधीची ऋषि ने देवताओं को दिया। 12 करोड़ 4 लाख वर्ष पहले। अब बताओ कौन सी नई चीज बनाई है, है ना। संसार में लोग लगे हैं इधर उधर की पूजा करने, कोई गुरु जी, कोई बाबा जी, कोई ये से वैसे, शास्त्र पे नहीं चलते हैं। श्रीमद भागवत अमलम पुराण, श्रीमद भागवत पुराण में प्रसंग है 12 करोड़ 4 लाख वर्ष पहले इस युद्ध में दधीची ऋषि ने कृष्ण उपासना करी और वज्र प्रदान किया। और फिर इसके बाद में इस वज्र से युद्ध चलते चलते एक युग से दूसरा युग आ गया, तब जाकर के वृत्रासुर मर नहीं रहा था, वज्र से भी नहीं मर रहा था। और जब मर नहीं रहा था तो सब घबराए हुए थे। तो सबने स्तुति करी कि हे वृत्रासुर, ना तो तुम मरते हो ना हमारे द्वारा मारे जाते हो, इतने शक्तिशाली हो, कुछ तो करो। तो उन्होंने कहा कि देखो ऐसा है, मैं भगवान कृष्ण का भक्त हूं और भगवान कृष्ण का भक्त हो जाने से मेरे को कोई मार नहीं पा रहा है, मेरे पे कोई असर ही नहीं होता, इतना शक्तिशाली हो गया हूं। भगवान कृष्ण संसार के रक्षक हैं।
उनसे बड़ा रक्षक कोई न हुआ है। राखे कृष्ण मारे के, मारे कृष्ण राखे के। अगर कृष्ण रक्षा करने पे आ जाएं तो कोई मार नहीं सकता, और कृष्ण मारने पे आ जाएं तो कोई रक्षा कर नहीं सकता। राखे कृष्ण मारे के, मारे कृष्ण राखे के। सारे प्रयास करने के बाद में भी वृत्रासुर का अंत नहीं हो रहा था। तो यहां पर बताया है कि वृत्रासुर ने उसी प्रकार से सारा का सारा ज्ञान दिया जिस प्रकार भगवान कृष्ण ने अर्जुन को ज्ञान दिया। सोचिए, वृत्रासुर को, असुर को भगवान कृष्ण से कंपेयर किया गया। भगवान कृष्ण जैसा अर्जुन को ज्ञान दिया, वृत्रासुर ने देवताओं को ज्ञान दिया, असुरों को ज्ञान दिया कि मुझे छोटा मोटा मत समझो, मैं कृष्ण भक्त हूं। कृष्ण भक्त का स्थान सर्वोपरि स्थान होता है संसार में। भगवान कृष्ण स्वयं अपने भक्त का इतना ऊंचा सम्मान करते कहते हैं, मैं अपने भक्तों को अपने सिर पर बिठाना चाहता हूं, उनका Das बन जाना चाहता हूं। अहम भक्ता पराधीन हूं, मैं भक्तों के पराधीन हो जाता हूं। और फिर वृत्रासुर ने कई सारे श्लोकों में श्रीमद भागवत में ज्ञान प्रदान किया। वृत्रासुर स्तुतियां कही जाती हैं। और उन्होंने कहा कि वृत्रासुर तुम कैसे मारे जाओगे। वृत्रासुर को महात्मा बताया गया, एक असुर को महात्मा बताया गया। इससे बड़ा आज तक कोई महात्मा नहीं हुआ वृत्रासुर जैसा असुर, लेकिन महात्मा क्यों? भगवान कृष्ण का अकिंचन भक्त है, किंचित मात्र भी कृष्ण के अलावा और कुछ चिंतन नहीं करता। इंद्र के पास में शक्ति है कि वो अमृत को पैदा कर सकते हैं, अमृत है उनके पास, अमृत कलश है। और उस अमृत कलश को लेकर के देवता बड़े प्रसन्न रहते हैं कि हम अमर रहेंगे, लंबी आयु रहेगी। लेकिन लंबी आयु किसी काम की नहीं है। जैसे लोग बोलते हैं ना, आशीर्वाद में बोलते हैं, क्या बोलते हैं, सदा सुखी रहो, फिर भी कोई सुखी नहीं रहता। खबर आती 2 साल बाद गुजर गए, बीमार पड़ गए, हॉस्पिटल में चले गए, आशीर्वाद काम नहीं करता, फिर भी लोग बोलते हैं सदा सुखी रहो। तुम्हारी लंबी आयु हो तो फिर सबकी लंबी क्यों नहीं होती है? कभी सोचिए, विचार करिए, ऐसे ही जीवन को मत गुजार दीजिए, विचार करिए। लंबी आयु होती नहीं, फिर क्यों बोलते हैं लंबी आयु? क्यों बोलते हैं कि तुम सुखी रहो जब सुखी नहीं रह सकते? एक बार एक व्यक्ति था, उसने अपने गुरु से कहा, गुरुजी मुझे ऐसा आशीर्वाद दो मैं कभी ना मरूं। गुरुजी बोले, मैं तुमसे प्रसन्न हूं, उसके लिए तुम्हें अमृत पीना पड़ेगा। अमृत, मृत यानी को मरेगा नहीं, अमर हो जाएगा। कहाँ मिलेगा? बोले यहां से पहाड़ों में जाना, हिमालय के ऊपर जाओगे, सबसे ऊंचे पहाड़ पर तुमको वहां पर एक अमृत कुंड मिलेगा, उस कुंड से पान करोगे वैसे तुम अमर हो जाओगे। वो बड़ा खुश हो गया, चलता रहा चलता रहा, 6 महीने बाद उस अमृत कुंड पे पहुंचा।
किसी से देखा कोई नहीं है यहाँ पर, अमृत निकालकर अपनी अंजलि भर के पीने ही लगा। एक आदमी जिसके शरीर पर कोई खाल नहीं थी, आंखों की पुतलियां बाहर लटक रही थी, हड्डियां लटक रही थी, कंकाल जैसा, चिल्लाता हुआ आया, मत पीना मत पीना मत पीना। वो कहता क्यों ना पीऊं, मैंने इतने साल तपस्या करी है, मेरे गुरु ने कृपा करके मुझे अमरता का वरदान दिया है, मैं अमृत पीऊंगा, अमर हो जाऊंगा। तो कहता मत पीना। कह रहा क्यों ना पीऊं? कहा मैंने भी 12 लाख साल पहले ये पी लिया था, आज तक नहीं मरा, लेकिन शरीर गल गया है, हड्डियां गल चुकी हैं, आंखें बाहर को लटक रही हैं। तुम सोचते हो लंबी आयु रहेगी तो सुख रहेगा, सुख तो समाप्त हो जाता है। मान लो कोई 100 साल जिया, हड्डियां कमजोर हो गई हैं, घुटने चल नहीं रहे हैं, कमर की हड्डियां दर्द हैं, टेढ़े होकर चल रहे हैं, पूरा शरीर जर्जर हो चुका है, ऐसे शरीर से जीने का क्या फायदा? और सोचो 100 का 200, 200 का 500 हो जाए, 500 साल में क्या हालत हो जाएगी, रेंगते हुए कीड़े के जैसे पड़े रहेंगे, कोई पूछेगा भी नहीं। इसलिए लंबी आयु रहे ये कभी नहीं बोलना चाहिए। क्या बोलना चाहिए फिर, क्या आशीर्वाद दें कोई आए तो उसको बोलना चाहिए कृष्णेर मतिरस्तु, तुम्हारी मति कृष्णमयी हो जाए। जब मरना तब मरो, जब जीना तब जियो, लेकिन कृष्ण की मति से जियो, कृष्ण की मति से मरो, ताकि मरने के बाद तुम्हें अंत्य नारायण स्मृति हो जाए, तुम्हारा धाम प्राप्त हो जाए। लंबी आयु रहे, सुखी रहो, कोई फायदा नहीं इन आशीर्वादों को, काम नहीं करते। कम से कम ये बोलो कृष्णेर मतिरस्तु, बच्चों को, परिवार में, बुजुर्गों को, शिष्यों को यही बोलना चाहिए। वही सारा ज्ञान वृत्रासुर सिखा रहा है। वृत्रासुर ने कहा नहीं तुम लोग क्या कर रहे हो, मैं मरने से नहीं डरता हूं, मुझे तुम्हारा अमृत नहीं चाहिए। वो बोले अमृत पी लो, अमृत पी लेना, लेकिन एक